Hello friend, welcome to trick point. आज मैं आप सबके सामने खेल व खिलाड़ियों की संख्या से संबंधित ट्रिक लेकर उपस्थित हुआ हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे आग्रह करूँगा कि वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है बेसबॉल, जिसमें नौ खिलाड़ी होते हैं। तो बेसबॉल में दो शब्द हैं, एक बेस और दूसरा बॉल। तो बॉल का मतलब तो सबको पता है कि बॉल का मतलब गेंद होता है। अब बचा शब्द बेस, तो बेस का मतलब क्या होता है? आधार यानी नींव। बोलते हैं ना कि अगर आपका बेस कमज़ोर है यानी आपकी नींव कमज़ोर है तो आगे आप नहीं बढ़ पाओगे, इसलिए सबसे पहले अपना बेस यानी नींव सही करिए, है ना। तो नींव से आता है शब्द नौ, है ना। तो बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी। क्लियर है। अगला देख लेते हैं। अगला है नेट बॉल, जिसमें सात खिलाड़ी होते हैं। तो नेट बॉल में भी दो शब्द हैं, एक नेट और दूसरा बॉल। तो बॉल शब्द बाहर कर देते हैं तो बचेगा नेट। तो नेट में ने की मात्रा हटा दे तो बचेगा नट, और नट अगर बोलोगे आप तो हमेशा नट के साथ बोल्ट भी बोल देते हैं। कोई भी व्यक्ति हो तो अगर वो नट बोलेगा तो हमेशा नट बोल्ट दोनों साथ में बोलेगा, कंफर्म है। तो नट बोल्ट साथ में बोलेगा तो सात से हो गया सात और नट से हो गया नेट बॉल। तो नेट बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? सात खिलाड़ी। क्लियर है। अगला देख लेते हैं। अगला है वॉलीबॉल, जिसमें छः खिलाड़ी होते हैं। तो वॉलीबॉल में भी दो शब्द हैं, एक वॉली और दूसरा बॉल। तो इसमें भी बॉल अलग कर लेते हैं और वॉली अलग कर लेते हैं। तो वॉली को हम लोग कर लेते हैं बॉलिंग। तो क्रिकेट देखते हैं आप तो आपको पता है कि बॉलर जब बॉलिंग करता है बॉल से तो एक ओवर में कितने गेंद फेंकते हैं? छः। बॉलर बॉलिंग करते टाइम एक ओवर में छः गेंद फेंकते हैं, तो छः से हो गया छः खिलाड़ी। तो वॉलीबॉल में दोस्तों कितने खिलाड़ी होते हैं? छः। क्लियर है। अगला है बास्केटबॉल, जिसमें पांच खिलाड़ी होते हैं। तो बास्केटबॉल में भी बास्केट अलग कर लेते हैं और बॉल अलग कर लेते हैं। तो हम लोग यहाँ पे केवल बास्केट को लेके चलेंगे। तो बास्केट से एक मिलता जुलता शब्द है बिस्किट। और आपको पता है कि छोटी वाली बिस्किट कितने रुपए में मिलती है? पाँच रुपए में, है ना। छोटी वाली बिस्किट जो है पाँच रुपए में मिलती है, इसलिए पाँच खिलाड़ी, ठीक है। तो बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? पाँच खिलाड़ी। क्लियर है। अगला है पोलो, जिसमें चार खिलाड़ी होते हैं। तो जो पोलो में पा बना है वह बिल्कुल चार की तरह दिखता है। अगर चार के ऊपर हम लोग लाइन खींच दें तो वह बिल्कुल पा की तरह दिखने लगेगा, ठीक है। तो आपको पोलो में चार ढूंढना है। तो पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? चार खिलाड़ी। ये भी क्लियर हो गया। अगला है वाटर पोलो। तो वाटर पोलो में दो शब्द हैं, एक वाटर और दूसरा पोलो। तो मैंने पहले ही बताया कि पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं, ये तो क्लियर है। अब शब्द आता है वाटर। तो वाटर में जो वाटर शब्द है वह डब्लू से स्टार्ट होता है, है ना। तो डब्लू को अगर सीधा करके लिखे तो वह तीन जैसे दिखेगा। और अगर आपको ऐसे नहीं समझना तो आप यह भी समझ सकते हो कि वाटर तीन शब्दों से मिलके बना है, एक वा, दूसरा टा और तीसरा रा। तो ये तीन शब्द और पोलो के चार शब्द, तो तीन और चार मिलके कितने हो जाएंगे दोस्तों? सात। तो वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी। क्लियर हो गया।
अगला है खो खो, जिसमें नौ खिलाड़ी होते हैं। तो खो खो तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई भी व्यक्ति अगर आपके सामने आके करे खो खो तो ऐसा लगेगा जैसे वो खांस रहा हो। तो आप बोलोगे नो, यहाँ पे मत खांसो, दूर चले जाओ, है ना। अगर कोई आपके सर के पास आके खो खो करे तो आप यही बोलोगे कि यहाँ पे मत खांसो, दूर चले जाओ, नो यहाँ पे मत खांसो। तो नो से हो गया नौ। तो खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? नौ खिलाड़ी, ठीक है। अगला है स्नूकर, जिसमें एक खिलाड़ी होते हैं, है ना। तो स्नूकर में एक खिलाड़ी होते हैं, तो स्नूकर से एक मिलता जुलता शब्द है स्कूटर। और स्कूटर कितने लोग चलाएंगे? एक लोग ही चलाएंगे स्कूटर, है ना। बाकी चाहे पीछे कितने भी बैठा लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चलाने वाला एक ही रहेगा। तो स्कूटर से हो गया स्नूकर और चलाने वाला एक रहेगा। तो स्नूकर के एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक खिलाड़ी। अगला है कबड्डी, जिसमें सात खिलाड़ी होते हैं। तो कबड्डी अगर आपने देखी है और अगर आप गांव से हो तो आपको क्लियर होगा कि कबड्डी में सात खिलाड़ी होते हैं नॉर्मली। और अगर आपको नहीं पता कि कबड्डी में सात खिलाड़ी होते हैं तो आप यह कह सकते हो कि जब दूसरे पक्ष वाला खिलाड़ी कबड्डी लेके आता है तो सभी खिलाड़ी एक साथ उसके ऊपर टूट पड़ते हैं और सभी एक साथ मिलकर उसको पकड़ लेते हैं, है ना। अगर आप प्रो कबड्डी भी देखते हो तो आपको पता होगा कि एक साथ सभी खिलाड़ी उस खिलाड़ी को पकड़ने की कोशिश करते हैं। तो साथ में मिलकर सब पकड़ने की कोशिश करते हैं, तो सात से हो गया सात। तो कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी। अगला है जिम्नास्टिक, जिसमें आठ खिलाड़ी होते हैं। तो जिम्नास्टिक में एक शब्द है जिम। तो जिम जाने से क्या होता है दोस्तों? हाथ मजबूत होते हैं, है ना। डोले बड़े बड़े हो जाते हैं और डोले मजबूत हो जाते हैं जिम जाने से। तो जिम जाने से हाथ मजबूत हो जाते हैं, तो हाथ से हो गया आठ। तो जिम्नास्टिक में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? आठ खिलाड़ी। क्लियर हो गया। अगला है हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट। इनमें होते हैं ग्यारह खिलाड़ी। और सबको पता है कि हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। और अगर नहीं भी पता तो आपको याद कराने के लिए मैं बता दूं कि हॉकी में जो बॉल होती है वो हमेशा एक खिलाड़ी के पास रहती है जब तक वह खिलाड़ी दूसरे की तरफ नहीं फेंक देता। मतलब वह बॉल एक एक करके हर खिलाड़ी के पास जाती है। और ऐसे ही फुटबॉल में भी होता है कि फुटबॉल पहले एक प्लेयर मारता है, फिर दूसरे प्लेयर के पास जाता है, मतलब एक एक प्लेयर के पास जाता है। तो एक एक से हो जाएगा ग्यारह। और क्रिकेट में भी एक खिलाड़ी आउट होता है, फिर दूसरा खिलाड़ी आता है, मतलब एक एक करके सब आते हैं, तो एक एक से ग्यारह। तो हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी। वैसे तो सबको ये पता ही होगा, ठीक है। अगला है बॉक्सिंग, जिसमें एक खिलाड़ी होता है। तो ये सबको पता है कि बॉक्सिंग एक ही खिलाड़ी एक साइड से करेगा, दो दो खिलाड़ी मिलके तो बॉक्सिंग करेंगे नहीं, है ना। और टेनिस और टेबल टेनिस में होते हैं एक और दो खिलाड़ी, या तो एक हो सकता है या कि दो खिलाड़ी हो सकते हैं। तो टेनिस या कि टेबल टेनिस में एक या कि दो खिलाड़ी होते हैं, यह सबको पता है, इसकी ट्रिक बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपने टेनिस या कि टेबल टेनिस देखी है तो आपको पता है कि अगर दो से ज़्यादा खिलाड़ी हो जाएंगे तो ये खेलते भी नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये क्लियर है कि टेनिस और टेबल टेनिस में एक या कि अधिकतम दो खिलाड़ी हो सकते हैं।
अगला है रग्बी फुटबॉल, जिसमें पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। तो कभी-कभी एग्जाम में यह क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे ज़्यादा खिलाड़ियों वाला खेल कौन सा है, तो उसका सही जवाब रग्बी फुटबॉल है। और कभी-कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि रग्बी कहाँ का राष्ट्रीय खेल है, तो इसका सही जवाब है स्कॉटलैंड। यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसको आप याद रखिएगा। अब हम लोग ट्रिक देख लेते हैं। तो रग्बी को याद करने के लिए कर लेते हैं रेन we, है ना, रेन we football, मतलब बारिश में खेलने वाला फुटबॉल। केवल याद करने के लिए मैं बोल रहा हूँ, आप ऐसा मत समझिएगा कि बारिश में खेला जाता है। तो रेन भी केवल याद करने के लिए है। तो रेन भी यानी बारिश में, तो रेन में क्या होता है कि पानी गिरता है, है ना, तो पानी से हो गया पानी दरा, अर्थात पंद्रह। तो रग्बी फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? पंद्रह खिलाड़ी, ठीक है। तो इस तरह से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। अब हम लोग एक छोटा सा एमसीक्यू टेस्ट दे लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, यानी नौ खिलाड़ी, क्योंकि बेसबॉल में सब छुपा हुआ है बेस, तो बेस को बोलते हैं नींव, और नींव और नौ दोनों मैच करते हैं। तो बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? नौ खिलाड़ी। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, यानी छः खिलाड़ी। वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं, क्योंकि वॉलीबॉल में सब छुपा हुआ है बॉलिंग, और जब बॉलिंग की जाती है क्रिकेट में तो एक ओवर में कितने गेंद फेंकी जाती है दोस्तों? छः गेंद। तो वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? छः खिलाड़ी। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तीन, बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी पाँच खिलाड़ी, क्योंकि बास्केटबॉल में सब छुपा हुआ है बिस्किट, और छोटी वाली बिस्किट कितने की आती है? पाँच रुपए की एक पैकेट। तो बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी है दोस्तों? पाँच खिलाड़ी। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, यानी सात खिलाड़ी, क्योंकि वाटर पोलो में जो वाटर है वह डब्ल्यू से स्टार्ट होता है, और पोलो अर्थात जो पा है वह चार की तरह दिखता है और डब्ल्यू तीन की तरह, तो चार और तीन यानी सात। तो वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? सात खिलाड़ी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, स्नूकर में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, यानी एक खिलाड़ी। स्नूकर में एक खिलाड़ी होते हैं, क्योंकि स्नूकर में सब छिपा हुआ है स्कूटर, और स्कूटर को कितने लोग ड्राइव करते हैं? केवल एक लोग। तो स्कूटर से स्नूकर, तो स्नूकर में कितने खिलाड़ी हैं दोस्तों? एक खिलाड़ी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छः, खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं?
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी नौ खिलाड़ी। क्योंकि खो खो में सब छुपा हुआ है खो खो, अर्थात ऐसा लग रहा है जैसे कोई भी व्यक्ति खांस रहा हो, और अगर कोई भी व्यक्ति आपकी तरफ मुंह करके खांसे तो आप बोलेंगे नो इधर मत खांसो, तो नौ से नौ। तो खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? नौ खिलाड़ी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, सबसे ज़्यादा खिलाड़ी किस game में होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी रग्बी फुटबॉल में। सबसे ज़्यादा खिलाड़ी रग्बी फुटबॉल में होते हैं और खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए है कि बॉक्सिंग में कितने खिलाड़ी होते हैं। साथ ही आपको यह भी बताना है कि टेनिस और टेबल टेनिस में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो इन क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो इस तरह से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के बाद आपको खेल और खिलाड़ियों की संख्या से संबंधित कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। जब भी एग्जाम में आपसे खेल और खिलाड़ियों की संख्या से क्वेश्चन आएगा तो आप हंड्रेड परसेंट सही आंसर दे पाओगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।